धनबाद के ईसीएल मुगमा क्षेत्र के राजपुरा कोलयारी में चौल धंसने में एक व्यक्ति की मौत हो गई, जबकि कई लोग घायल हो गए। बता दें कि घटना अहले सुबह की है। रोजाना की तरह कोयला चोर कोयला काटने कोलयारी क्षेत्र में गए और तभी जोरदार आवाज के साथ चौल धंसने पर कुछ लोग चौल के नीचे दब गए। वहीं आनन फानन में कोयला चोर अपने साथी को निकालकर भागने लगे, लेकिन एक साथी काल के गाल में समा गया और मौके पर उसकी मौत हो गई।
सुबह सूचना मिली थी कि एक आदमी चाल के नीचे दबा हुआ है। उसको निकलवाया गया है और पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है धनबाद। इस संबंध में अभी छानबीन कर रहे हैं और जो मामला सामने आता है उसके विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी।
बता दें कि निरसा में ये कोई नई घटना नहीं है। क्षेत्र के कई ओपी और थाना इलाके में कई दर्जन अवैध उत्खनन स्थल हैं। यहाँ बाकायदा तीन शिफ्ट में काम चलता है। चिरकुंडा, गलफड़बाड़ी, मैथन, पंचेत, कलुबाथन, निरसा में दर्जनों कोयला भट्टे गुलजार हैं। कोयला काटने में निरसा में आज तक कई मौत हो चुकी है। उसके बाद भी प्रशासन कुंभकर्णी नींद सोया हुआ है और इस बीच कोयला चोर दिन के उजाले में कोयला चोरी कर सरकार की रोज लाखों का चूना लगा रहे हैं। प्रशासन मूक दर्शक बन तमाशा देखती है। अब देखना दिलचस्प होगा कि शासन और प्रशासन कब तक इस धंधे पर लगाम लगाने में कामयाब होती है। पंजाब केसरी टीवी के लिए धनबाद से नीरज कुमार की रिपोर्ट।